नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित गुप्ता स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में हम करने वाले हैं NIOS Class 10 का साइंस का TMA सॉल्व, जो कि सेशन 2023-24 का है। यानी जिन भी स्टूडेंट का एग्ज़ाम अप्रैल 2024 या अक्टूबर 2024 में होने वाला है, उनके लिए ये TMA है। सारे आंसर आपको बिल्कुल सॉल्व्ड मिलेंगे। चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही वीडियोस मैं आपके लिए और भी लेकर आते रहूँगा जिसमें आपके TMA के सॉल्यूशन होंगे, साथ ही साथ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और क्लासेस वगैरह भी आपको मिलती रहेंगी। तो स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट करे। उससे पहले जो है कुछ TMA से जुड़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो है वो मैं आपको दे देता हूँ, ताकि आपके TMA में मार्क्स वगैरह ना कटे। तो सबसे पहली चीज़ जो है मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि TMA कितने मार्क्स का होता है। तो TMA जो है आपका 17 मार्क्स का होता है साइंस का। 17 मार्क्स का कैसे होता है वो भी मैं आपको समझा देता हूँ। एक्चुअली होता क्या है, आपके थ्योरी का 20% जो है वो होता है TMA, ठीक। तो आपका TMA जो है यहाँ पे 17 मार्क्स का हो जाता है, क्योंकि आपकी थ्योरी का एग्ज़ाम जो है 85 मार्क्स का होता है और 15 मार्क्स की आपकी प्रैक्टिकल होती है। इसमें जो 85 में से जो 17 मार्क्स है वो आपके TMA के होते हैं, ठीक है। अगर आप TMA सबमिट करोगे टाइम पे तो आपको परसेंटेज इंक्रीज़ करने में बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाती है, ठीक है। अब TMA सबमिशन की डेट वगैरह मैं आपको बता देता हूँ, कैसे सबमिट करना होता है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले आपको बनाना कैसे है, आपको ए फोर साइज़ की प्रैक्टिकल शीट्स लेनी है, उस पर बनाना है। लिखने के बाद आपको उसका पीडीएफ बना लेना है जो कि 5 एमबी से कम का होना चाहिए। उसके बाद आपको अपना NIOS स्टूडेंट लॉगिन करना है और वहाँ पे आपको TMA का सेक्शन मिलेगा जहाँ पे अपलोड TMA का ऑप्शन होगा, आपको वहाँ जाके अपलोड कर देना है। वीडियो मैंने अब ऑलरेडी बना रखी है कि TMA सबमिट कैसे करना है, बनाना कैसे है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से जाके आप उसको देख लीजिएगा। उससे देखने के बाद आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगी और आप TMA बनाने में ज़री से भी मिस्टेक नहीं करेंगे और ना ही किसी टाइप के चार्जेस किसी को पे करेंगे TMA अपलोड करने के या TMA सबमिट करने के, ठीक है। तो एक चीज़ और बता दूं आपको, TMA जो है ऑफलाइन सबमिट नहीं होंगी, सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन सबमिट होंगी। आगे जो है आपको लास्ट डेट बता दूं तो देखो, अप्रैल के लिए और अक्टूबर के लिए दोनों के लिए ये TMA सेम होता है। तो अभी अप्रैल का जो TMA है उसकी लास्ट डेट जो है 31 जनवरी है, ठीक है, 31 जनवरी 2024। उससे पहले पहले आपको इसको सबमिट कर देना है। TMA की सबमिशन जो है दिसंबर में स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है। अगर आप 31 जनवरी के बाद सबमिट करने जाते हैं तो आपको 1500 पर सब्जेक्ट लेट फीस पे करनी पड़ेगी। और अगर आप अक्टूबर के स्टूडेंट हैं, जिनका एग्ज़ाम अक्टूबर में है, तो उनकी अपलोडिंग जो है TMA अपलोडिंग जून में स्टार्ट होगी और 31 जुलाई जो है उनकी लास्ट डेट होगी। तो 31 जुलाई से पहले उनको सबमिट कर देना है।
तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी जो आपको देनी ज़रूरी थी। और एक चीज़ और, किन पेनों का यूज़ करना है, ब्लू और ब्लैक पेन का ही यूज़ करना है, इसके अलावा किसी भी अदर पेन का यूज़ आपको नहीं करना है। तो आगे बढ़ते हैं, अब स्टार्ट करते हैं। आई होप आपको इतना समझ में आ गया होगा कैसे करना है कैसे नहीं करना है। तो क्वेश्चन नंबर वन पे आ जाते हैं। यहाँ पे answer any one of the following question in about forty to sixty word. तो फोर्टी टू सिक्सटी वर्ड में इसका आपको आंसर देना था। इसका हमने बी पार्ट करा हुआ है। You can join resistances in different ways to obtain resistance of different values. You are agree sorry you are given three resistances of three ohm each. Draw diagrams to show their different combinations. Also calculate the equivalent resistance of each combination. तो यहाँ पे आपको बोला हुआ है कि किन किन तरीके से आप रेजिस्टेंस को लगा सकते हो और उनमें रेजिस्टेंस कितना होगा ये भी आपको बताना है। तो सबसे पहले आपको तीनों सीरीज़ में मिलेंगे, ऑल थ्री इन सीरीज़, ठीक है। उसके बाद उसका निकाल दिया गया है, यहाँ पे नाइन ओम जो है उसका आंसर आ गया है। इसके बाद नेक्स्ट बोला all three in parallel, parallel में निकालने के लिए बोला हुआ है तो यहाँ पे पैरेलल में भी निकाल दिया आपका। उसके बाद दो पैरेलल और एक सीरीज़, तो इसका भी रेजिस्टेंस यहाँ पे निकाल दिया गया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है question number two. Answer any one of the following question in about forty to sixty words. Forty to sixty words में इसका भी आंसर देना था आपको। इसका भी हमने बी पार्ट करा है। Hydrogen and oxygen combine in the ratio of one ratio eight by the by mass to form water. What mass of oxygen gas would be required to react completely with 3 gram of hydrogen gas? इसका आंसर आपको यहाँ पे दिया गया है, hydrogen and oxygen combine in the ratio of one ratio eight means that 1 gram of hydrogen gas requires 8 gram of oxygen gas to form water. Therefore, 3 gram of hydrogen gas will require 8 into 3 equals to 24 gram of oxygen. Thus, 24 gram of oxygen gas would be required to react completely with 3 gram of hydrogen gas to form water. ठीक है, तो हमारा सेकंड आंसर भी पूरा हो जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है हमारा question number three. Answer any one of the following question in about forty to sixty word. Draw a label diagram of a plant cell. Mention any three difference between a plant cell and animal cell. तो यहाँ पे आपको ये दिख रहा होगा, तो ये आपको ड्रॉ करने के लिए बोला है, तो ये डायग्राम जो है आपको ड्रॉ करना है, ठीक है। पेस्ट मत करना इसकी पिक्चर, आपको ड्रॉ करना है, तो आप खुद बना लीजिएगा या किसी फ्रेंड वगैरह से बनवा लीजिएगा। इसके बाद तीन डिफरेंस पूछे हुए थे प्लांट सेल और एनिमल सेल में, यहाँ पे दे रखा है। Plant cell are relatively larger in size, animal cells are relatively smaller in size. The cell membrane is surrounded by a cell wall in plant cell, cell wall is absent in animal cell. The vacuoles are very large in size, the vacuoles are very small in size. तो ये तीन तीन डिफरेंस आपको देखने को मिल जाते हैं प्लांट सेल और एनिमल सेल में। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर आ जाता है आपका, answer any one of the following question in about hundred to one fifty words. इसका भी हमने बी पार्ट करा है। The following diagrams displays a chemical reaction, observe carefully and answer the following question. ठीक है, तो यहाँ पे आपको एक डायग्राम दिख रहा होगा। इसका फर्स्ट पार्ट बोला है identify the type of chemical reaction that will take place and define it, how will the colour of the salt change. Second part में क्या बोला है, the write the chemical equation of the reaction that take place. तो यहाँ पे आपको इसका आंसर आ जाता है photochemical decomposition reaction will take place. Photochemical decomposition reaction is the reaction in which compound decomposes in the presence of light to form simple substance. The colour of salt will change from white to grey. ठीक है, उसके बाद आपसे इससे इसका फॉर्मूला पूछा हुआ था, तो यहाँ फॉर्मूला भी दिया गया है। नेक्स्ट आ जाता है आपका question number five, answer any one of the following question in about hundred to one fifty words. Hundred to one fifty words में इसका भी आंसर देना था। बी पार्ट है, given below are the names of some animals, identify two animals each showing. ठीक है, फिर यहाँ पे आपको कुछ नाम्स वगैरह दे रखे हैं, यहाँ पे इनके आंसर आपको देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, तो फटाफट से इनके आंसर स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट जो है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स आ जाता है, prepare any one project below. अब आपको एक प्रोजेक्ट बनाना था, इसका ए पार्ट हमने कर रखा है, एक पैराग्राफ दे दिया है इसमें आपको, और कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं। ठीक है, यहाँ पे आपको पहले क्वेश्चन दिखा दे रहा हूँ मैं, ताकि आप उसका स्क्रीनशॉट आराम से ले सको, किसी भी टाइप की आपको प्रॉब्लम ना हो स्क्रीनशॉट वगैरह लेने में। इसके बाद नेक्स्ट आ जाता है आपका, यहाँ से आंसर स्टार्ट हो जाता है। ठीक, the man had use the solution of aqua regia is a mixture of nitric acid and hydrochloric acid optically in molar ratio of one ratio three. On dipping the gold jewelry in the acid solution, the outer layer of the gold dissolved and the inner shiny layer appears. This causes a loss in its weight. ठीक, तो ए पार्ट क्या है, precaution should be taken while purchasing gold jewellery are. तो क्या है पहला point, buy from reputable and trusted jewelleries jewellers to ensure authenticity. Request a purity certificate identi-, uh, in indicating the gold's composition. Inspect for hallmark certification और stamp for purity verification. तो यहाँ पे ये तीन पॉइंट हो जाते हैं आपके। इसके बाद इसमें बी पार्ट भी बोला हुआ था, तो बी पार्ट भी यहाँ पे आपको दे रखा है। ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर टू आ जाता है आपका, corrosion prevention method from for iron include. ठीक है, तो तीन पॉइंट इसके भी आ जाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट में बोला हुआ है two precaution to keep in mind. तो पहले क्या है यूज प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट, सेकंड क्या है वर्क इन कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट। ठीक है, फिर यहाँ पे आपका ये सारा आंसर ख़त्म हो जाते हैं। आई होप आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से आपको TMA बनाना है, आंसर कैसे लिखने हैं। कोई सा भी आंसर हो आपको ब्लू पेन से लिखना है, क्वेश्चन ब्लैक पेन से लिखना है। अगर आपको इसका हैंड रिटन TMA चाहिए है तो आप हमें व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हो। बहुत ही नॉमिनल से चार्जेस पे आपको इसका हैंड रिटन TMA भी मिल जाएगा और नॉर्मल ये पीडीएफ भी आप परचेस करना चाहते हो तो आप हमें व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हो। मेरा लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जहाँ पे आप क्लिक करके आप हमें डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हो और ये परचेज़ कर सकते हो। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में हम, जिसमें हम किसी और सब्जेक्ट का TMA करेंगे या फिर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, प्रैक्टिकल फाइल या कोई और चीज़। इस तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching us, have a nice day, stay tuned with Educenter Delhi.